Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज की इस वीडियो में आपको Automobile के suspension system और Wheel alignment से जुड़े हुए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म Camber angle के बारे में डिटेल में बताऊंगा। तो फ्रेंड्स, चाहे आप Automobile के इंजीनियर हो, टेक्नीशियन हो या फिर आप Automobile फील्ड से जुड़े हुए हो, तो आपको Wheel alignment से जुड़े हुए इस Camber angle के बारे में पता होना जरूरी है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को अंत तक जरूर देखें। वीडियो अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, मान लेते हैं कि आप रोड पे खड़े हो और रोड पे आपके सामने कार खड़ी है और आप उस कार को फ्रंट से देख रहे हो। अब फ्रेंड्स, आप उस वक्त गौर करोगे कि जो रोड का वर्टिकल लाइन है, यानी कि जो रोड का परपेंडिकुलर एक्सिस है, तो जो गाड़ी का Wheel है, जो गाड़ी का टायर है, वो उस वर्टिकल लाइन से या तो स्लाइटली लेफ्ट की तरफ मुड़ा हुआ होता है या फिर स्लाइटली राइट की तरफ मुड़ा हुआ होता है। जैसा कि आप इस इमेज में देख रहे हो, हम लोग मान लेते हैं कि ये रोड है, उसके बाद आप देख रहे हो रोड का ये एक वर्टिकल लाइन है। अब फ्रेंड्स, ये हमारा टायर और हर एक टायर का एक सेंटर लाइन है, तो इस वाले टायर का हम लोग मान लेते हैं कि ये सेंटर लाइन है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो कि जो टायर का सेंटर लाइन है वो रोड के वर्टिकल लाइन के साथ एक एंगल पे है, जो कि आप येलो कलर में देख रहे हो। तो फ्रेंड्स, ये जो एंगल है वो कहलाता है Camber angle. अब फ्रेंड्स, ये जो Camber angle है वो कभी पॉजिटिव भी होता है और कुछ गाड़ियों में negative भी होता है। ये डिपेंड करता है कि गाड़ी का chassis और suspension system का डिज़ाइन कैसा है। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं negative camber angle के बारे में और ये जानते हैं कि गाड़ियों में negative camber angle को क्यों दिया जाता है। फ्रेंड्स, negative camber को front-wheel-drive गाड़ियों में यूज़ किया जाता है, यानी कि वैसी गाड़ियां जहां पे इंजन से पावर आगे के Wheel को मिलता है। अब फ्रेंड्स, जिन गाड़ियों में negative camber होता है वहां पे गाड़ी का जो Wheel होता है वो स्लाइटली इनवर्ड झुका हुआ होता है, यानी कि अंदर की तरफ झुका हुआ होता है, जैसा कि आप इस इमेज में देख भी रहे हो। और इस पॉइंट ऑफ टाइम पे जो Wheel का सेंटर लाइन है और जो रोड का वर्टिकल लाइन है, इनके बीच में जो एंगल होता है वो कहलाता है negative camber. Friends, negative camber के वर्किंग को आइए अब हम लोग एक एग्जांपल के हेल्प से समझते हैं। अब फ्रेंड्स, आप इस इमेज में देख रहे हो कि एक कार है जिसके व्हील्स में negative camber का यूज़ किया गया है और इस पॉइंट ऑफ टाइम पे जो गाड़ी है वो खड़ी है, स्टैटिक कंडीशन में है और इसके साथ ही जो गाड़ी का Wheel है और रोड के सरफेस का कॉन्टैक्ट पाथ भी आपको ग्रीन कलर में दिखाई दे रहा है। अब फ्रेंड्स, जब हम लोग टर्न लेते हैं तो कॉर्नर करते वक्त ये होता है कि जिस तरफ हम लोग टर्न ले रहे हैं उस तरफ का जो टायर है उसका जो negative camber है वो डिक्रीज हो जाता है, वो कम हो जाता है और उस पॉइंट ऑफ टाइम पे जो उस Wheel का रोड के सरफेस का जो कॉन्टैक्ट पाथ है वो बढ़ जाता है। वहीं जो दूसरा Wheel है उसका जो negative camber है वो इंक्रीज हो जाता है और जो हमारा नीचे का जो Wheel है उसका, उसका जो कॉन्टैक्ट पाथ है वो माइनस यानी कि कम हो जाता है।
फ्रेंड्स, जो फ्रंट व्हील ड्राइव गाड़ियां होती है उन गाड़ियों का एक टेंडेंसी होता है कि टर्न लेते वक्त उन गाड़ियों का जो टर्निंग रेडियस है वो ज़्यादा होता है। अब negative camber को फ्रंट व्हील ड्राइव गाड़ियों में यूज़ करने से ये फ़ायदा हो जाता है कि एक तो टर्निंग रेडियस है वो कम हो जाता है, जो हमारा टायर है उनका जो रोल ओवर होने का टेंडेंसी है वो कम हो जाता है। इसके साथ ही जो हमारा टायर है उनका रोड के सरफेस के साथ कॉन्टैक्ट बढ़ जाता है। इसके साथ ही जो फ्रंट व्हील ड्राइव गाड़ियाँ हैं जिनमें जो हमारा negative camber होता है उससे ये भी फ़ायदा होता है कि हम लोग हाई स्पीड में कॉर्नर में टर्न ले पाते हैं, उसमें हैंडलिंग का प्रॉब्लम नहीं आता है, गाड़ी की जो स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। तो यही सब फ़ायदे हैं negative camber के फ्रंट व्हील ड्राइव गाड़ियों में। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं Positive camber के, और Positive camber को रियर व्हील ड्राइव गाड़ियों में यूज़ किया जाता है, यानी वैसी गाड़ियां जहां पे इंजन से पावर पीछे के Wheel को मिलता है। अब फ्रेंड्स, जिन गाड़ियों में Positive camber होता है वहां पे ये होता है कि गाड़ी का जो Wheel है वो स्लाइटली आउटवर्ड झुका हुआ होता है, यानी कि बाहर की तरफ झुका हुआ होता है, और इस पॉइंट ऑफ टाइम पे जो वर्टिकल लाइन है रोड का और जो सेंटर लाइन है Wheel का, इनके बीच का जो एंगल होता है वो कहलाता है Positive camber. अब फ्रेंड्स, Positive camber को इसलिए यूज़ किया जाता है क्योंकि जो रियर व्हील ड्राइव गाड़ियाँ होती है जिन्हें पावर पीछे की तरफ मिलता है और जो पीछे का Wheel है वो कार को मूव करने में हेल्प करता है, वही कार को आगे की तरफ मूव करता है। अब इस तरह की गाड़ियों में स्टेबिलिटी का प्रॉब्लम ज़्यादा आता है, चाहे लो स्पीड हो चाहे हाई स्पीड हो, और इस तरह की गाड़ियों में Positive camber को यूज़ करके गाड़ी को स्टेबल बनाया जाता है, जिसके वजह से चाहे गाड़ी स्ट्रेट चल रही हो, चाहे हम लोग कॉर्नर ले रहे हो, टर्न ले रहे हो, उस टाइम पे क्या होता है कि गाड़ी की स्टेबिलिटी बेहतर हो जाती है, हैंडलिंग बेहतर हो जाता है। इसके साथ ही जो Positive camber है उसके वजह से ये होता है कि जो हमारी गाड़ी का टायर है उनमें जो लोड है वो इवन हो जाता है, यानी कि पूरे चारों Wheel में लोड इवन होता है, जिसके वजह से भी स्टेबिलिटी बहुत ही बेहतर हो जाती है Positive camber को यूज़ करने के वजह से। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैंने आपको Camber angle के बारे में बताया, आपको बताया कि Positive camber angle और negative camber angle क्या होता है। तो I am sure आज की इस वीडियो को देखने के बाद आप Camber angle के बारे में अच्छी तरह से जान गए होंगे। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाली इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलता है अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.